इंदोर कलेक्टोर कारेले में विधानसभा चुनाव के मद्दे नजर निर्वाचोन अधिकारी और पुलिस अधिकारियों की बैट्रक आहुत हुई बैट्रक में आचार सहिता को लेकर मन्थन किया गया देखे एरपोर्ट इंदोर में 28 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव को निश्पक्ष और शांती पूर ने ढंक से कराने के लिए जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन पूरा जोर लगा रहा है जिसे लेकर कलेक्टोर कारेले में लगातार बैट्रकू का दौर ज़ारी है इसी कड़ी में आज फिर सबताहिक बैट्रक आउजवित की गई जिला निर्वाचोन अधिकारी, कलेक्टोर निशान वरवडे और इंदोर पुलिस कप्तान ध्याईजवी हरी नारा इंच्वारी मिश्र ने बैठ्रक ली इस जोरान प्रशासनिक अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों को चुनाव और आच्वार सहीता कुली कर उचित दिशा निर्दीश दिये गए चुनाव जैसे जैसे नस्दीक आ रहा है आच्वार सहीता को लेकर पुलिस की कारवाई गती पकड़ रही है आने वाले दिनों में सुरक्षा बलकी और से कंपनियां बढ़ेंगी जिससे शेहर में चैकिंग अभियान तेज होगा वहीं आच्वार सहीता को लेकर कारवाई भी बढ़ेगी साथी अपराधियों पर भी पूरा कंट्रोल रहेगा को चिनित कया गया है जो चुनाओ को प्रहाईट कर सकते हैं उन व्यक्थियों पर करवाई की गई है जो इस चुनाओ के इस तरह से चिनित किया गया है इस संदर्व में करवाई का उदेश यह है कि चुनाओ की जो प्तकिरिया है पुरे तरह से निस्वक्ष को पारदर्सी हो और इसमें हर उत्त ही जो कि चुनाओ को प्रत्कूल धंचा प्रहायुत करता है उसमें समय रहते करवाई पूरी हो जाए अगर बल कि हम बात करें तो कुल लगवाग ब्यालीस कंपणिया यहां के चुनाओ के मद्दे नजर मांगी गई है यहां के जिले में पांच शार का बल है लेकिन इसमें से कुछ बल हो सकता है दूफरे जिलों में भी भेजा जाए क्योंकि डियेफ का बल कम रहेगा इसमें सी घुरॅझ मद्द नजर पूरी बल का जो डूपलायमेंट है उसके प्रकेरिया चल रही है डूपलायमेंट का हम लोगोकोने प्लान तयार कर लिया है और शिख रहने आपको जो बाकी कंपणी आएंगी वह जो चेकींगा उसमें उनको डिप्लायमेंट डिप्लाय किया आए हुए हैं बेरो रिपोर्ट अम्पी न्यूस इंदार